खाने का सामान या दवाइयाँ लेते वक्त तो हम अक्सर एक्सपायरी डेट्स चेक करते हैं, लेकिन क्या गैस सिलेंडर या गैस पाइपलाइन लेते वक्त हम एक्सपायरी डेट चेक करते हैं? शायद नहीं, क्योंकि ज़्यादातर लोगों को तो गैस सिलेंडर और गैस पाइपलाइन की एक्सपायरी डेट भी होती है ये तक मालूम नहीं होता है। लेकिन गैस सिलेंडर और गैस पाइपलाइन की एक्सपायरी डेट होती है और अगर इस बात का ख्याल ना रखा जाए तो फिर कोई बड़ा हादसा भी हो सकता है। जब भी कोई हादसा गैस सिलेंडर से जुड़ा हुआ होता है तो उसके लिए लोगों को जिम्मेदार ठहराया जाता है, लेकिन गैस सिलेंडर या पाइपलाइन की वजह से हुआ हादसा लोगों की गलती से नहीं बल्कि गलत सप्लाई की वजह से भी होता है। ऐसे में जब भी आप गैस सिलेंडर ले रहे हो तो उसका वज़न या फिर सील पैक होना ही सिर्फ चेक करना अनिवार्य नहीं है, बल्कि उसकी एक्सपायरी डेट चेक करना भी अनिवार्य है। तो आज के इस खास वीडियो में हम आपको बताएंगे कि गैस सिलेंडर या गैस पाइपलाइन की एक्सपायरी डेट आप कैसे चेक कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले BRG news में आप सभी का स्वागत है। अब सबसे पहले बात करते हैं गैस सिलेंडर के बारे में। आपको ये बता देते हैं कि गैस सिलेंडर के ऊपर एक्सपायरी डेट आखिरकार कहाँ लिखी हुई होती है। तो कोई भी एलपीजी गैस सिलेंडर हो, उसके ऊपर की ओर तीन चौड़ी पट्टियां होती है, जिसमें से एक पर कोड लिखा हुआ होता है। यही कोड एक्सपायरी डेट को बयां करता है। दरअसल कोड कुछ इस प्रकार लिखा होता है, जैसे कि ए चौबीस, बी पच्चीस, सी छब्बीस या फिर डी सत्ताईस। यहाँ पर ए बी सी डी जो है वो माह को दर्शाता है और चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस है वो साल दर्शाता है। अब आपको बता देते हैं कि ए बी सी डी का मतलब क्या होता है। तो ए बी सी डी में माह को जो है वो तीन तीन के क्रम में बांटा गया है। जैसे कि ए का मतलब होता है जनवरी, फरवरी और मार्च माह, बी का मतलब होता है अप्रैल, मई और जून, सी का मतलब होता है जुलाई, अगस्त और सितंबर और डी का मतलब होता है अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर। उदाहरण के तौर पर अगर किसी एलपीजी सिलेंडर पर ए चौबीस लिखा हुआ हो, उसका ये मतलब होता है कि उस एलपीजी सिलेंडर की जो एक्सपायरी डेट है वो जनवरी से मार्च के बीच में साल दो हज़ार चौबीस में होगी। और अगर किसी के ऊपर डी सत्ताईस लिखा हुआ हो तो उसका मतलब ये निकलता है कि साल दो हज़ार सत्ताईस में अक्टूबर से लेकर दिसंबर के दौरान इस एलपीजी सिलेंडर की एक्सपायरी डेट होगी। अब आपको ये बता देते हैं कि एलपीजी सिलेंडर के ऊपर एक्सपायरी डेट आखिरकार क्यों लिखी हुई होती है। दरअसल एक्सपायरी डेट यानी कि वो डेट होती है जब एलपीजी सिलेंडर को टेस्टिंग के लिए भेजा जाता है।
टेस्टिंग के लिए एलपीजी सिलेंडर का मानकों पर खरा उतरना बेहद ज़रूरी है। वैसे एक एलपीजी सिलेंडर की जो अवधि होती है वो पंद्रह साल की होती है। तब उसका पहला टेस्ट दस साल में होता है और दूसरा पाँच साल में, यानी कि पंद्रह साल में दो बार एलपीजी सिलेंडर का टेस्ट किया जाता है। और अगर एलपीजी सिलेंडर मानकों पर खरा नहीं उतरता है तो फिर उसे नष्ट कर दिया जाता है। सिलेंडर की जांच करते वक्त उसका हाइड्रो टेस्ट किया जाता है और पाँच गुना प्रेशर से भी ये हाइड्रो टेस्ट किया जाता है, जिससे कि सिलेंडर सही है या नहीं उसका पता लगाया जा सके। अब आपको गैस पाइपलाइन की एक्सपायरी डेट के बारे में बताते हैं। अगर गैस पाइप में आपको किसी भी तरीके का कोई लीकेज नज़र आए या फिर कोई खराबी नज़र आए तो आप तुरंत उसे बदलवा सकते हैं या फिर ठीक करवा सकते हैं। लेकिन ज़्यादातर अठारह और चौबीस माह के बाद गैस पाइपलाइन को बदलवा देना चाहिए, क्योंकि तब तक गैस पाइपलाइन एक्सपायरी डेटेड हो चुकी होती है। हालांकि हम आपको स्टेप बाय स्टेप ये भी बताते हैं कि गैस पाइपलाइन की एक्सपायरी डेट आपको किस तरीके से चेक करनी है। तो सबसे पहले तो आपको अपने फ़ोन में B I S care app download करना है। इस ऐप में I S I mark पर जाकर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद वेरीफाई लाइसेंस डिटेल देनी होगी। फिर पाइप पर लिखे नंबर को डिटेल वाली जगह पर आपको लिखना होगा। इतना करने के बाद पाइप की पूरी डिटेल आ जाएगी, जैसे कि पाइप कहाँ बनाई गई है और कब एक्सपायर होगी वगैरह, और उसी के तहत आप पाइप की एक्सपायरी डेट को चेक कर पाएंगे। अब आपको ये भी बता देते हैं कि अगर घरेलू गैस यानी कि एलपीजी गैस लीक होता है तो ऐसे में आपको क्या करना है। अगर ऐसा कुछ भी होता है तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले तो अपने घर के सारे खिड़की दरवाज़ों को खोल देना है और घर से बाहर आ जाना है, जिसके बाद आपको वन नाइन ज़ीरो सिक्स नंबर पर कॉल करना है। ओ एम सी की ओर से जारी किया गया ये नंबर है जो चौबीसों घंटे कार्यरत रहता है। ग्राहक सुरक्षा के लिए ये एक डिजिटल सेवा है जिसकी पहल काफ़ी वक्त से कर दी गई है। अब आपको ये भी बता देते हैं कि जब आप वन नाइन ज़ीरो सिक्स पर कॉल करेंगे तो इंग्लिश और hindi के अलावा भी ये कई भाषाओं में आपके लिए उपलब्ध रहेगा। ऐसे में आप अपने एलपीजी गैस से जुड़ी हुई कोई भी शिकायत इस नंबर पर कर पाएंगे। अब आपको पता चल ही गया होगा कि अगर आप एलपीजी गैस सिलेंडर या फिर गैस पाइपलाइन लेते हैं तो उसकी एक्सपायरी डेट आपको किस तरीके से चेक करनी है। अगली बार इस बात का खास ख्याल रखिएगा जिससे कि आप किसी बड़े हादसे को टाल सके। ऐसी ही कुछ जानकारियाँ लेकर फिर लौटेंगे। आप देखते रहे BRG news. धन्यवाद।